हेलो गाइस, मेरा नाम है सलमान खान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Indian study. So guys, इस वीडियो में हम लोग महात्मा गांधी के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उनको कवर करने वाले हैं। रिसेंटली 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयंती मनाई गई है और उनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट Gk या फिर Current affairs से क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। गाइस याद रखिएगा, ये जो क्वेश्चन है ना वो किसी ना किसी एग्जाम में आए हैं, तो आपको क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है और यदि वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करना है। चलते हैं गाइस पहले क्वेश्चन की ओर। फिनिक्स फर्म की स्थापना किसने की थी? ऐसा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको पूछा जाएगा एग्जाम में और इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन सी, यानी कि महात्मा गांधी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गाइस अब पहले सबसे पहले वीडियो जो मैंने डाली थी आप लोगों को प्रॉब्लम थी कि मैंने आंसर जो टिक किए थे, दूसरी वीडियो में प्रॉब्लम थी कि लोगों की वजह से आपको नहीं दिख रहा था। अब इस वीडियो में यदि कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग बता दीजिएगा। वैसे तो मुझे नहीं लगता है कि आपकी जो प्रॉब्लम है उस पर मैं काम कर रहा हूँ और कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो अब लोगो भी आपका पीछे है, आंसर भी आपके टिक नहीं है, अब आप अपना टेस्ट दे सकते हो। तो पहले क्वेश्चन का ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी ने सबसे पहला सत्याग्रह, यानी कि जो पहला सत्याग्रह था गांधी जी द्वारा चलाया गया था, वो कहाँ पर शुरू किया था? तो बिहार के चंपारण में शुरू किया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस और ये पूछा भी जा चुका है एग्जाम में, तो आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के लिए। अलग पाकिस्तान बनाने की मांग कब उठी थी? तो गाइस सन 1940 में अलग पाकिस्तान बनाने की मांग उठी थी। The life of Mahatma Gandhi पुस्तक, देखिए ये जो पुस्तक है ना इतिहास से रिलेटेड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। आप लोग क्या करिए, आपके एग्जाम करीब आ रहे हैं तो जितनी भी इंपॉर्टेंट पुस्तक हैं जो कि इतिहास से रिलेटेड हैं या फिर मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटेड हैं, उन सबको आप लोग याद कर लीजिए, क्योंकि एक ना एक पुस्तक जो है जरूर पूछी जाती है आपके Gk के सेक्शन में। तो इसका गाइस बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, यानी कि लुई फिशर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किसे अमेरिकन गांधी के रूप में जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर से ऐसे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, तो मार्टिन लूथर किंग इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी पांचवें क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। महात्मा गांधी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो गाइस ऑप्शन बी यानी कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी को राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो गांधी जी को सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कहा था। महात्मा गांधी को किस वर्ष टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया था? तो गाइस इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि 1930 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? अब ये तो क्वेश्चन आप लोगों ने कहीं ना कहीं जरूर पढ़ा होगा, काफ़ी बार पूछा जा चुका है। तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं गाइस। गांधी जी के पसंदीदा भजन वैष्णव जन तो तैने कहियो को किसने लिखा है? ये उनका एक पसंदीदा भजन था और इसको किसने लिखा है या फिर किसने गाया है, ये दो क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नरसिंह मेहता, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी डरविन या फिर इरविन बोलते हैं, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन ए 5 मार्च 1931 को गांधी डरविन समझौता हुआ था। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता देता हूँ। तो रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? तो गाइस इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि महात्मा गांधी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो महात्मा की उपाधि पूछा गया है। अभी मैंने देखिए राष्ट्रपिता की उपाधि के ऊपर एक क्वेश्चन आया था कि राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी। अब लेकिन आपसे क्या पूछ रहा है, महात्मा की उपाधि, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है? तो सभी लोग जानते हैं गांधी जयंती और अहिंसा दिवस दोनों ही मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी ने किसे पोस्ट डेटेड चेक कहा था, यानी कि पोस्ट डेटेड चेक, तो ये किसे कहा था? क्रिप्स प्रस्ताव को कहा था, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गांधी जी की समाधि स्थल कहाँ है या फिर उसे क्या क्या कहा जाता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सभी को पता है राजघाट इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। करो या मरो नारे का संबंध किस आंदोलन से है गाइस? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भारत छोड़ो। तो भारत छोड़ो आंदोलन से ही करो या मरो नारे की उत्पत्ति हुई थी। गांधी ऑन नॉन वायलेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा थॉमस मर्टन, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन से उतारा गया था, ये ऐसा बोला गया है। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पीटर रिटजर्बर्ग। क्या है? पीटर मारिट्जबर्ग, ठीक है। महात्मा गांधी की आत्मकथा का क्या नाम है? मेरी सादगी, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, तो बिल्कुल सही option B my experiment with truth, ये इनकी आत्मकथा का नाम है। गाइस यदि आप लोग को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए चलते हैं हमारे 21वें क्वेश्चन की ओर। गांधी जी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? तो गांधी जी जो हैं वो लियो टॉलस्टॉय की रचनाओं से प्रभावित थे। विंग गांधी पुस्तक को किसने लिखा है? मैंने जैसा कि आपको बताया है ये पुस्तक जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, इन्हें आप लोग को याद करना है। तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि पारो आनंद इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
भारत छोड़ो आंदोलन के समय महात्मा गांधी के साथ अमेरिकी प्रशासक कौन थे? तो गाइस उस समय लुइस फिशर थे महात्मा गांधी के साथ, यानी कि ऑप्शन बी तेईसवें क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी का जन्मदिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस रूप में मनाया जाता है, ये आपसे पूछा गया है। तो अहिंसा दिवस के रूप में इंटरनेशनल लेवल पर महात्मा गांधी का जन्मदिन मनाया जाता है। महात्मा गांधी जो है हमारे सिर्फ इंडिया ही में फेमस नहीं है, वो अदर वर्ल्ड में भी फेमस हैं, अदर कंट्रियाँ जो हैं उसमें भी फेमस हैं। गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक मानते थे किसको? खादी को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों चलते हैं। गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो ये तो सभी को पता होगा, रॉलेट एक्ट को गांधी जी ने काला कानून कहा था, यानी कि छब्बीसवें क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में पहला सत्याग्रह कब किया था? देखिए पहले मैंने भारत की बात की थी, अब बात कर रहा हूँ दक्षिण अफ्रीका के पहले सत्याग्रह की। तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी कि 1906 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गाइस फिर से आपसे बोलना चाहूँगा, आप लोगों को यदि जेल वार्डन का एग्जाम क्रॉस करना है तो मैंने एक आपको टिप्स दी है कि आप लोग सभी बुक्स को याद कर लीजिए, ऊपर से जो वीडियो आती है उनको पूरा पूरा देखिए और अच्छे से समझिए। दूसरी बात, आपकी वीकनेस किस चीज़ में है वो वीकनेस को आप सुधारिए, तभी आप यूपी जेल वार्डन का एग्जाम निकाल सकते हो, क्योंकि आपके ही जैसे काफ़ी लोग आपके ही सब्जेक्ट में तैयारी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो भी कोशिश में लगे हैं कि मुझे भी सिलेक्शन मिल जाए। यदि आपको सिलेक्शन चाहिए है तो आपको बिल्कुल जेन्युइन बनना पड़ेगा पढ़ाई के प्रति, कोई भी आपको काम चोरी नहीं दिखानी पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी पड़ेगी। सिर्फ आपके लिए एक महीने या डेढ़ महीने की बात है, यदि आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया तो एक नौकरी आपके पास होगी, गवर्नमेंट जॉब। और गवर्नमेंट जॉब इस समय काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर किसी के लिए, जैसा कि आप लोग जानते हो। धीरे धीरे प्राइवेटाइजेशन हो रहा है सभी के द्वारा, सारी कंपनियां जो ट्रेड हैं हमारी गवर्नमेंट पीपीपी में जा रही हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को देखते हुए अपने जितने भी एग्जाम हैं उनको टारगेट करना अच्छी तरह से है। फिलहाल मेरा काम है समझाना, बाकी आप लोग के ऊपर है, आप लोग खुद समझदार हो आप लोगों को क्या करना है। अट्ठाईसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सत्याग्रह शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो सत्याग्रह शब्द का प्रयोग सबसे पहले महात्मा गांधी ने किया था, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। द वर्ड्स ऑफ गांधी पुस्तक, फिर से ये पुस्तक आई है क्योंकि पुस्तक काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और इसके लेखक पूछे गए इस बार, तो कौन है? महात्मा गांधी इसके लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। 23 नवंबर 1919 को दिल्ली में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि महात्मा गांधी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो गाइस यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ फिर से कहना चाहूँगा, लाइक करिए वीडियो को, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you. जय हिंद, जय भारत।